कलाकार बेमिसाल में पल पल दिल के पास तुम रहती हो पल पल दिल के पास तुम रहती हो जीवन मी की प्यास ये कहती हो पल पल दिल के पास तुम रहती हो हर शाम आपों पर तिरा चल लहरा है हर रात यादों की बारात ले आए मैं सांस लेता हूं तेरे खुशकू आती है इक महका महकाशा परगाम लाती है मेरे दिल की धड़कन भी तेरे गीत गाती है पल पल दिल के पास तुम रहती हो कल तुझ को देखा था मैंने अपने आंगन में जैसे कह रही थी तुम मुझे बाद हो बंधन में ये कैसा रिष्टा है ये कैसे सपने है बेकाने होकर भी क्यूं लगते अपने है मैं सोच में रहता हूं डर डर के कहता हूं पल पल दिल के पास तुम रहती हो तुम सोचोगी क्यूं इतना मैं तुम से प्यार करूं तुम समझोगी दिवाना मैं बेकरार करूं दिवानों की ये बाते दिवाने जानते हैं जलने में क्या मजा है परवाने जानते हैं तुम यूं ही जलाते रहना आ आ कर खाबों में पल पल दिल के पार तुम रहती हो पल पल दिल के पास तुम रहती हो पल पल दिल के पास राचेंदर कृष्ण ने और इसे आवाज दी थी किशोर्दा ने वैसे आपको एक शेर सुनाती उ जब जब तुम्हें भुलाया तुम और याद आए जाते नहीं हैं दिल से अब तक तुम्हारे साए अब ये शेर किसने लिखा है इसे लिखा है राजेंदर कृष्ण ने ऐसे बहुत ही कम शायर रहे हैं जिनें शायरी की महफिलों में तो दाद मिली ही साथ ही साथ सिनेमा के साथ भी उनका जो सफर रहा वो बेहत सुहाना रहा ऐसे ही मशूर गीत कार रहे राजेंदर कृष्ण जिने आज हम याद कर रहे हैं कलाकार बेमिसाल में और आज उन्हीं के लिखे गीत हम आपको सुनाने वाले हैं दिल की धड़कन क्या होती है ये अनजाना राज बता दूँ बतला दो ना आओ तुम्हें मैं प्यार से खादूँ पहले धीरे से पलकों की चिल्मन जरा गिरा लो कैसे? ऐसे? अब अपने रुकसारों पर ये दुल्प जरा विखरा लो ऐसे? हाँ, ऐसे? देखो मुझको दर लागे देखो मुझको दर लागे जाने क्या होगा आगे? सबर करो तो समझा दूँ समझा दो ना आओ तुम्हें मैं प्यार से खादूँ छोड़ के वेगा नापन अब तुम मेरे पास आ जाओ आ गई लो आ गई भूल के सारी दुनिया इन बाहों में खो जाओ ना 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 बाबा ना प्यार नहीं होता ऐसे होता है फिर वो कैसे सहरो तुम्हों समझा दूँ समझा दो ना आओ तुम्हें मैं प्यार सिखा दूँ प्रेम नगर की दगर दिखा दूँ आओ तुम्हें मैं प्यार सिखा दूँ पूल के खुशबू पवन के सूरत कभी आँख से देखी नहीं तो तन तो देखा मन की मूरत कभी आँख से देखी नहीं नहीं प्यार नहीं कोई वासना, ये तो एक उपासना समझे, नहीं समझे आओ तुम्हे मैं समझा दू समझा दो न आओ तुम्हे मैं त्यार सिखा दू आओ तुम्हे मैं त्यार सिखा दू प्यार तो आपको हो जाएगा हरे गीत से इतने खूपसूरत गाने लिखे हैं राजे इंद्र कृष्ण ने गीत कार राजे इंद्र कृष्ण का जन 6 जून 1919 गुजरात के जलालपुर जटन गाउं में हुआ था आठमी क्लास में पढ़ते पढ़ते ही उन्हें कविताओं से बेहत महबत हो गई उन्हें निराला पंत और फिराक गुरकपुरी की रचनाओं से बहुत प्रेम था वे अक्सर अपने स्कूल की किताबों में छिपा कर फिराग गुरकपुरी सहाब की शायरी पड़ा करते थे और खुद भी जब भी कोई ऐसा भाव मन में आता तो उस पे तुरंत कविता लिख देते खुद भी आसमा से जब जमी पर देखता होगा मेरे महबूब को किसने बनाया सोचता होगा खुद भी आसमा से जब जमी पर देखता होगा मेरे महबूब को किसने बनाया सोचता होगा खुद भी आसमा से मुसाविर खुद परेशा है किये तस्वीर किसकी है बनोंगी जिसकी तुम ऐसी हसी तकदीर किसकी है कभी वो जल रहा होगा कभी खुश हो रहा होगा खुद भी आसमा से जब जमी पर देखता होगा मेरे महबूब को किसने बनाया सोचता होगा खुद भी आसमा से जमाने बर कि मस्ची को निगाहों में समेटा है कली से जिस्म को कितनी बहारों में लपेटा है हुआ तुम सा कोई पहले न कोई दूसरा होगा खुदा भी आसमा से जब जमी पर देखता होगा मेरे महबूब को किसने बनाया सोचता होगा खुदा भी आसमा से फरिष्टे भी यहां रातों तो आकर घूमते होंगे जहां रखती हो तुम पाओं जगे वह जूमते होंगे किसी के दिल पर गया गुजरी यह वो ही जानता होगा खुदा भी आसमा से जब जमी पर देखता होगा मेरे महबूब को किसने बनाया सोचता होगा खुदा भी आसमा से यह दौर कुछ खास है चारों और हो रहा विकास है आजादी के अमरत काल में हमें समय नहीं गवाना है अगली 25 वर्षों में भारत को विकसित राष्ट्र बनाना है तो आप भी समय ना कमाएं बे कंपनी, कॉर्टपुरेट्स या फिर सैलरीड इंप्लोई जिनकी TDS, TCS कटने के बाद भी कर देयता 10,000 रुपए या उससे अधिक है वो अपने अडवान्स टैक्स की कुल अग्रिम राषी का 15 प्रतिशर 15 जून 2023 तक अवश्य जमा कराएं क्योंकि आपके टैक्स से ही देश की प्रगती को मिलती है गती प्रत्येक आय करता था एक राष्ट्र निर्माता आईश्मान भारत प्यम जय योजना के अंतरगर करोणों गरीब परिवारों ने 5 लाख रुपे तक का मुफ्त उपचार का लाब उठाया गरीब की सेवा करने का मैं समता हूँ उससे बड़ा कोई कारकम नहीं हो सकता है अभियान नहीं हो सकता है योजना नहीं हो सकता है ओजल कदमों से बस में बैठे उसके दोस्त हस रहे मानों चिड़ा रहे उसे और वो बुझा बुझा सा जा रहा सबसे नजरे जुराते मा ने पूछा तो पता चला साइबर बुलिंग करके बच्चे को परिशान किया जा रहा है स्कूल की पढ़ाई के साथ बच्चों को सिखाएं सुरक्षा के जरूरी पाठ उसे बताएं कि अगर कोई साइबर बुलिंग या यौन सोशन या किसी अन्य तरीके से परिशान करें तो फॉरन टीचर तथा माता पिता को इसकी जानकारी दें दिल्ली पुलिस से 112 पर संपर करें चाइंड सेफटी के लिए दिल्ली पुलिस है आपके साथ बच्चों की सुरक्षा है हमारा करतव्या सुरी लिसी इक डगर है अफम गोर्ड शामों तहर हम सफर है अफम गोर्ड राहों मेर है गुजर है अफम गोर्ड सौद शमलव एक मेगा हट्स पर आप सुन रहे है आकाशवाणी का एफम गोर्ड चैनल शबनम के साथ है आप और प्रोग्राम का लाकार बेमिसाल में आज बादे हो रही हैं गीतकार राजेंद्र कृष्ण की राजेंद्र कृष्ण को पढ़ाई लिखाई का शाक शुरुआत से ही था और वे इस काम में बहुत अच्छे भी थे पढ़ाई पूरी करने के बाद अपने बड़े भाई के पास वे शिमला रहने लगे वहीं बिजली विभाग में उनकी हैड क्लर की नौकरी लग गई वे नौकरी के साथ कवी सम्मीलन और मुशायरों में भाग लेने लगे ऐसे ही एक मुशायरे में उनके जीवन की रहा बदल गई है गुल बदन है गुल बदन फूलों की महक तांटों की चुबन तुझे देखते कहता है मेरा मन कहिया किसी से महबत ना हो जाए कहिया किसी से महबत ना हो जाए ऐ गुल बदन ऐ गुल बदन फूलों की महक तांटों की चुबन तुझे देखते कहता है मेरा मन कहिया किसी से महबत ना हो जाए कहिया किसी से महबत ना हो जाए क्या हसी मोड पर आ गई जिंदगानी के हकिकत न बन जाए मेरी कहानी क्या हसी मोड पर आ गई जिंदगानी के हकिकत न बन जाए मेरी कहानी जब आहें भरे ये ठंदी पवन सीने में सुलग उठती है अगन तुझे देखते कहता है मेरा मन कहिया किसी से महबत ना हो जाए कहीं आज किसी से महबत ना हो जाए मैं तुम्ही से युँ आँखे मिलाता चला हूं के तुम्हीं को मैं तुम्हें से चुडाता चला हूं मैं तुम्हीं से युँ आँखे मिलाता चला हूं मत पूछ मेरा दीवाना पन आकाश से उँची दिल की उरन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए ए गुल बदन ए गुल बदन पूलों की महक काटों की चुबन तुझे देख के कहता है मेरा मन कहीं आज किसी से मुहबत ना हो जाए 1945 के बाद है हिंदुस्तान के सब ही बड़े शायर एक मुशायरे में शरीक हुए उन्ही में एक बहुत बड़े मशूर शायर जिगर मुरादाबादी भी थे इसी महफिल में राजेंद्र क्रिशन को अपनी घजल पढ़ने का मौका मिला घजल का मतला सुनते ही जिगर मुरादाबादी साहब जूँ उठे इतने बड़े शायर की तारिफ मिलकर जो खुशी राजेंद्र क्रिशन को हुई उसने उनकी जिन्दे की बदल दी उन्होंने राजेंद्र क्रिशन ने निश्चे किया कि अब वे पूरी तरह से बस शायरी ही करेंगे वो मतला कुछ इस तरह था नजट को जुल्फ से पानी ये मोती पूट जाएंगे तुम्हारा कुछ न बिगडेगा मगर जुल्फ तूट जाएंगे न जट को जुल्फ से पानी ये भी की रात ये भी का बदन ये हुस्न का आलम ये भी की रात ये भी का बदन ये हुस्न का आलम ये सब अंदाज मिलकर दो जहां को लुट जाएंगे तुम्हारा कुछ न बिगडेगा मगर जुल्फ तूट जाएंगे न जट को जुल्फ से पानी ये नाजुक लब है या आपस में दो लिप्टी हुई कलिया ये नाजुक लब है या आपस में दो लिप्टी हुई कलिया जरा इनको अलग कर दो तरन फूट जाएंगे तुम्हारा कुछ न बिगडेगा मगर दिल तूट जाएंगे न जट को जुल्फ से पानी हमारी जान ले लेगा ये नीची आँख का जादू चलो अच्छा हुआ मरकर जहां से छुट जाएंगे तुम्हारा कुछ न बिगडेगा मगर दिल तूट जाएंगे न जट को जुल्फ से पानी ये मौती फूत जाएंगे न जट को जुल्फ से पानी कहते हैं कि ये गीत राजेंदर कृष्ण ने अपनी पत्नी को देख कर लिखा था और आज इतने सारे लोग अपनी पत्नीों को ये गीत सुनाते होंगे बेहद रोमेंटिक गाना और इसे आवाज दी थी मौहमद रफी सहब ने राजेंदर कृष्ण की बात हम कर रहे हैं बहुत ही मशूर शायर और गीतकार राजेंदर कृष्ण ने कलर्क वाली नौकरी छोड़ दी वे अपने एक साथी के साथ मुंबई आ गए और उनके साथ ही को फिल्म निर्मान का बहुत शाग था उन्होंने अपने पैसे से फिल्म बनाई लेकिन फिल्म बुरी तरह से सफल रही इससे निराश होकर राजेंदर कृष्ण के साथ ही शिमला वापस चले गए लेकिन राजेंदर कृष्ण वहीं पर रहे ये जिन्दगी मुती की है जो किसी का हो गया प्यार ही में खो गया ये जिन्दगी मुती की है जो दिल यहान मिल तके मिलेंगे उस जहान में जो दिल यहान मिल तके मिलेंगे उस जहान में खिलेंगे हसरतों के फूल जाके आसमान में ये जिन्दगी चल गए ये जिन्दगी चल गए जो प्यार में तो क्या हुआ ये जिन्दगी उसी की है जो किसी का हो गया प्यार ही में खो गया ये जिन्दगी उसी की है सुनाएगे ये दासता शमा मेरे मजार की सुनाएगे ये दासता शमा मेरे मजार की खिजा में भी खिली रही ये कलिया नार की इसे मजार मत का हो ये महल है प्यार का ये जिन्दगी उसी की है जो किसी का हो गया प्यार ही में खो गया ये जिन्दगी उसी की है ये जिन्दगी की शामुआ तुझे गले लगाओ मैं तुझी में डूब जाओ मैं जहां का दूल जाओ मैं बचिक नजर मेरे सुन्म अलविदा अलविदा अभी नहीं जाना है अभी तो बहुत सारी बाते करने हैं आपके साथ सौद अशमलव एक मेगहट्स पर आप सुन रहे हैं आकाश वानी का एफम गोल्ड चैनल शबनम के साथ हैं आप और आज बाते हो रही हैं गीतकार राजे इंदर कृष्ण की फिल्म की कहाने लेकर राजे इंदर कृष्ण सिनेमा के साथ अपनी पारी की शुरुआत कर चुके थे उस फिल्म का नाम था जनता इसके बाद उन्हें किशोर शर्मा की एक फिल्म के गीत लिखने का मौका मिला उन्हें पहली बार सफलता मिली महात्मा गांधी की हत्या पर लिखे एक गीत की वज़े से जिसे मुहमद रफी ने आवाज दी थी ये गीत देश भर में बहुत चर्चित रहा, बहुत फेमस रहा और इसके बाद तो राजेंदर कृष्ण की कस्मत की गाड़ी आगे बढ़ती गई, बढ़ती गई एक के बाद एक लोक प्रिये गीत वे लिखते गए एक गाना मैं आपको सुनाती हूँ जो पहली बार कमर्शल हिट था फिल्म से जो गाना था ये मैं बढ़ती हूँ चुप चुप खड़े हो जरूर कोई बात है पहली मुलाकात है चुप चुप खड़े हो जरूर कोई बात है पहली मुलाकात है सौजन की बात पर गुसा जो गया सौजन की बात पर गुसा जो गया अभी अभी दिन था अभी अभी रात है पहली मुलाकात है चुप चुप खड़े हो जरूर कोई बात है पहली मुलाकात है पहली मुलाकात में बात ऐसे हो गई राजा फिखो गया राणी फिखो गई हो राणी फिखो गई पहली मुलाकात में बात ऐसे हो गई दुनों को ना पता चला मजी की ये बात है दोनों को ना पता छला मज़ी की ये बात है पहली मुलाकात है ये पहली मुलाकात है चुप चुप खड़े हो जरूर कोई बात है चुप चुप खड़े हो जरूर कोई बात है पहली मुलाकात है ये पहली मुलाकात है पहली मुलाकात है ये पहली मुलाकात है बड़ी बेहन फिल्म का था ये गाना जो आपने सुना और इस गाने को लिखा था राजेंदर कृशन ने इस गीत की लोक प्रियता से खुश होकर फिल्म के निर्मादा निर्देशक ने राजेंदर कृशन को आस्टिन कार तोफे में दी थी फिल्म इंडस्ट्री में राजेंदर कृशन ना केवल अपनी सशक्त पहचान बना रहे थे बलकि उनके वहवार की वज़े से अच्छे वहवार की वज़े से उनके दोस्तों की संख्या भी लगातार बढ़ रही थी महमूद साहब, महमद रफी और सुनील दत उनके सबसे करीबी मित्र रहे इसके अलावा दिलिप कुमार साहब के साथ भी उनकी गहरी दोस्ती रही और उन्होंने साथ मिलकर शानदार काम किया गोपी फिल्म आपको याद होगी, इस फिल्म में हिंदी सीनिमा के सबसे बहतरीन भज़न आपने सुने होंगे उन्ही में से एक भज़न मैं आपको सुनाने वाली हूं यह ऐसे भज़न हैं जो दशकों बाद भी आज भी आप सुनते हैं और सुकून पाते हैं इस फिल्म के लिए वैसे मैं आपको बता दूँ कि फिल्म फेर में नॉमिनेशन मिला था राजेंदर कृष्ण को सब साथे दुख में न कोई सुख के सब साथे दुख में न कोई मेरे राम मेरे राम तेरा नाम एक साचा तुझा न कोई सुख के सब साथे दुख में न कोई जीवन आनी जानी चाया जूटी माया जूटी काया फिर काहे को सारी उमरिया फिर काहे को सारी उमरिया पाप की गच्डी धोई सुख के सब साथे दुख में न कोई मेरे राम मेरे राम तेरा नाम एक साचा तुझा न कोई ना कुछ तेरा ना कुछ मेरा ये जग जोगी वाला पेरा राजा हो या रंक सभी का राजा हो या रंक सभी का अंत एक साहोई सुख के सब साथे दुख में न कोई मेरे राम मेरे राम तेरा नाम एक साचा तुझा न कोई अभी नेता और फिल्मकार महमूद के साथ भी राजेंद्र क्रिशन का रिष्टा बहुत ही खास रहा बहुत ही गहरा रहा काम्याब रहा आप शाय जानते हों कि अभीनेता महमूद ने कई दक्षिन भारती और हिंडी फिल्मों का भी सफल निर्देशन और निर्मान किया था उन्होंने दक्षिन भारती फिल्मों में राजेंद्र क्रिशन को जोड़ दिया और कई तमिल फिल्मों के गीत और डायलोग उनसे लिखवाए एक समय ऐसा भी आया जब राजेंद्र क्रिशन हिंदी और तमिल सिनेमा के सबसे महंगे गीत कार लेखक बन गये अमिताब बच्चन और राजेश खन्ना के साथ भी उनका रिष्टा बहुत ही पारिवारिक था कहा जाता है कि आसपास रहने वाले लोगों के लिए राजेंद्र क्रिशन का पडोस में रहना एक जादूई अनुभव था क्यूंकि बड़े-बड़े सितारे उनके घर अकसर देखे जाते थे सत्तर के दशक में रेडियो और दूर दर्शन पर उनके गाने बहुत जादा सुनाये जाते थे बहुत जादा दिखाये जाते थे मेरे सामने वाली खिड़की में एक चाद का टुकडा रहता है मेरे सामने वाली खिड़की में एक चाद का टुकडा रहता है अब सोच यह है के वो हमसे कुछ उखडा उखडा रहता है मेरे सामने वाली खिड़की में एक चाद का टुकडा रहता है जिस रोज से देखा है उसको हम शमा जलाना भूल गए दिल ठाम के एते बैठे हैं कहीं आना जाना भूल गए अब आत पहर इन आखों में वो चंचल मुखडा रहता है मेरे सामने वाली किरिकी में एक चांद का तुखडा रहता है बरसाद भी आकर चली गई बादल भी गरज कर बरस गए पर उसकी एक जलक को हम ऐ हुसन के मालिक तरस गए कब प्रास भुजेगी आखों की दिन रात ये दुखडा रहता है मेरे सामने वाली किरिकी में एक चांद का तुखडा रहता है राजेंदर कृष्ण एक अच्छे लेखक और गीत कार थे उनके पास नाम, पैसा, शहरत सब कुछ था लेकिन अपनी काम्याबी पर उन्होंने कभी घमण नहीं किया कहा जाता है कि पैसे से उन्हें बिलकुल भी प्रेम नहीं था वे घर में टहलते हुए गीत लिखते अकसर दिली के चांदी चौक आते और दोस्तों के साथ छोले भटूरे और आलू पूरी खाते वे एक सामान ने बनियान और लुंगी पहन कर रहते थे और बहुती साधारन जीवन जीते जीवन के अंतिम पड़ाव तक उनका स्वभाव ऐसा ही रहा काम को शिदत से करना, दिखावा प्रपंच और गुरूर से दूर रहना आज कलाकार बेमिसाल उन्हें समर्पित आज के मुलापात बस इतनी अच्छी नहीं होती है रिद इतनी देखो हमें तुम से है भीत कितनी आज के मुलापात बस इतनी प्यार जो किया है जताते हो क्यों बात ऐसी होटों पिलाते हो क्यों और हम जो पूछे सताते हो क्यों अभी अभी आए अब जाते हो क्यों आज के मुलापात बस इतनी करने ना बाती कल जाहे जितनी अच्छी नहीं होती है रिद इतनी देखो हमें तुम से है भीत कितनी आज के मुलापात बस इतनी कभी कभी ऐसे भी आया करो चांद निकले तो घर जाया करो कभी कभी ऐसे भी आया करो चांद निकले तो घर जाया करो आएंगे जाएंगे मरदी से हम प्यार है तो लाज भी उठाया करो अच्छी नहीं होती है रिद इतनी देखो हमें तुम से है भीत कितनी आज के मुलापात बस इतनी कर लेना बाती कल चाहे जितनी आज के मुलापात बस इतनी उम्मीद करती हूँ आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा कलाकार बेमिसाल लेकिन हमारी मुलापात सिर्फ इतनी नहीं है एक बचकर दस मिनट पर आप से फिर मिलूँगी मैं घर आंगन में विलाल तो आकाश वानी एफम कोल पर वक्त हो चला है समझ